चाह, जोट्रप्र औरम भी बैस्टने काल हाथ दो, ना? संभलगे, चल्ड, चल्ड, चल्ड अ tanto अमरे क्या कर रहा है, चल्ड कि टाइम पास के लिए तुम्हें यही स्कुल मिला था क्या सनी यह न पुलिस का लफड़ा है न रूम का भाड़ा फूल इंग जॉय तुम लोग शबाब पे दें दो और अपन लोग शराब पे चलो जाके मज़ा करते हैं यहां बेटे क्या चलेगा अच्छा मेरे चांग अच्छा शराफत मुझे बात बता बोलना रात का घना साया है शीतल चांड की काया है इतना परसीना क्यू आया है कुछ समय नहीं आया है काने दर लाना आव जब पिते हैं ना तो जुमते हैं अब जाके शराब उस पेड को फिला फिर वो भी जुमेगा फिर हावा चलेगी पसीना गूम ले लेगेगा देखो भाई यह दारू बड़ी मुश्किल से ब्लैक में लेकर आये थे तो पीने के बाद अच्छी हवा देना ठीक है अच्छी है अच्छी है जुमा बड़ी उसको चढ़ादिया पर वो तो जुमा ही नहीं आईसे काईसे भाई यह पकड़ दारू के साथ बियर दोनों को मस्त मिक्स कर डल पेड़ कुदी जूमने लगेगा जा अरे शक्मा क्यों रही है अधी मस्त एसी के जैसे हावा पेखना हां अब तु जरूर खुमेगा एक दूनी दो दो दूनी चार अभे सोनो शेरा पिलाई पीयर पिलाई दोन्नों इतना प्यार से पिलाया फिर भी सिदे का सिदे खड़ाई मारे इसको पोड़ाई पोड़ाई चोड़ाई आटो अटो आटो प्रश कियाए उघर भाई प्रु़ाई प्रु़ाई आह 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 दो मिनट चांती से नहीं बैठने थेते हैं अभी आए डाले अरे क्या होआ तुम बेवणों को हाँ क्या होआ तुम बेवणों को हाँ क्या है क्यों दे रही है काला जादू है रुक जाओ मजाक मत करो मैं डरने वाला नहीं तेरी तव चाहँ सिर्ण पुझ्जा छोड़ दो हमें जोड़ दो हमें तो यह क्या हो रहा है एुझ्ँझ्पट्ण अजय फजह एई जा quas जाएन चैएको हुझ्छूद्छ्टट material ऊखऴ हrow झा बाएको झॉ़ाँ ऑनकी अऑ़ प्नकижी आएको fool कि झाहसे, यु़ाँ़ लंऑेको रहा कैश्प़ एक बहीने बाफ बाफ रे कितनी भयानक बद्वु है कोई अंदर जाकर देखो आखिर सड़ क्या रहा है जो अंदर गया वह कभी बाहर नहीं आएगा जल्दी से कोई कुछ करो मुझे बड़ी जोर से आ रही है जोर से आई है तो तुम ही चले जाओ किसी आदमी को ही अंदर जाना चाहिए हां और तो ने मर्दों को सिर्फ टॉयलेट की ही लाइन में आगे रखा है तुम साथ चलो तो टॉयलेट क्या जहन्नूम भी चला जाओं ओहो इस टॉयलेट से ज्यादा बदबु तो तुम्हारे म नाक वाली ज्यत्ती टीचर जनम से ही वो किसी भी चीज को सूंग नहीं पाती वहीं चुटकारा देगी वरना आप से पहले आपकी नाक की रिटायर्मेंट हो जाएगी सर सब ऐसे टॉयलेट के बाहर क्यों खड़े हैं अंदर से बड़ी तेज बगबु आ रही है और यहां किसी में भी चेप करने की हिम्मत नहीं है अब तुम तो सूंग नहीं सकती इसलिए राज़ दूद बनकर अंदर जाओ और शांती दूद की तरह बाहरा कर बताओ जरूर इस चर्बी की दुकान ने मेरे बारे में सब को बता दिया ऐसे तो मैं देख लूँगी ठीक है सर मैं अंदर जागर देख लेती हूँ हाँ ठीक है क्या कर रहे हो बेटी तुमने इसे बच्चे की तरह क्यों उठा रखा है ये तो कुद्रत का हिस्सा है ना अरे मैं कॉर्परेशन वालों को फोन करता ना वो इसे यहां से ले जाते रहने दीजे ना वो आएंगे और इसे किसी कच्रे के ढेर पर जाकर फेग देंगे मैं है वो जल्दी करो ये मरेली नाक वाली ही कुद्टे को ठीकाने लगा सकती थी वरना हम तो जिन्दा कुद्टे को भी हाथ लगाने से डरते हैं अगर मैंने दुबारा इस धरती पर जन्म लिया तो मुझे तुम्हारे जैसी बनकर ही पैदा होना है मेरे दोस्त क्योंकि तुम्हारी तरह मुझे भी सुने की जबरदस्ट शक्ती चाहिए रोज जिस दुख से मुझे गुजरना पड़ता है उससे सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ लोगों का फ्यूचर हातों की लकीरों में नहीं मेरे पोपट की चोंच में बंद है अभी अपनी चोंच से तुम्हारा भाग्य बताएगा चलो आजाद मिठ्चू इसका भाग्य बताओ शर्मा क्यों रहे हो बहार आओ चलो चलो उठाओ तुम्हें भूस खाने की आदत हो कमरा पूरा असाह देगा अभी चाहे ऑटो के पैसे ना हो पर भाग्य खुलेगा तुम बेंस कार में सिग्नलों को तोड़ते हुए दूर तक चले जाओगे समझ गए अज जाओ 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 अज दक्षिना तो दो नमस्ते बैठी आपके चार्जिस क्या है खाली 20 रुपए और मिठु का प्राइस तोटे की क्या क्रीमत है क्या बोली मिठु बिकाओ नहीं है बता वर्णा तेरे कपड़े बिकवा दूँगी क्या समझते हो पैसे कमाने के लिए इस मासूम से परिंदे का मिस्योस करते हो शर्म ने आती क्य खुद के लिए पूरे तिन का जुकाड करते हो शर्म ने आती क्या तुम्हें यह चोटा सा परिंदा तुम्हारे पूरे घर का पेट पाल सकता है तो अगर तुम खुद कुछ करोगे तो अपनी फैमली के लिए पता नहीं क्या कर सकते हो इसे खुली हवा में छोड़ने के तुमने इसे पिंजरे में बंद करके रखा हुआ है इस बिचारे को अपना तो फ्यूचर कुछ पता नहीं है कि तुम्हारे जैसे बत्तमीज की साथ एसे कप तक रहना पड़ेगा यह दूसरों का फ्यूचर क्या बताएगा हां लोगों की इमोशन का फाइदा उठाकर उन चीव यह लो फेट भलके खाना हां जुब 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 और ले लो मैं उस दिन गई थी वहाँ पर हां मुझे तो उसका सामान बहुत अच्छा लगा अगली बर जाओंगी तो खरीदूंगी अरे का भागी ठीक है चलो हलो क्या चाहिए तुम कमाल हो सच में बड़ी प्यारी हो बलकि सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी सोच भी बहुत प्यारी है हां जानता हूं किसी अजनभी को ऐसे सड़क की भीच तारीफ करना अजीब तो है शायद घलत भी हो पर अपने जज़बात चिपाना भी तो घलत है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं क्या तो मुझसे शादी करूगी तुम तो कुछ कहीं ने रही हो मैंने कुछ गलत कहा तो सौरी हां गलत ही तो है किसी दो बच्चे की मा से यूँ सड़क पर चाटिंग करके सेटिंग करना गलत है रुको ममी आ रही है मेरे चैसी हाउस वाइफ सर्फ सबजी खरीदने और बच्चों को स्कूल लेने छोड़ने के लिए घर से निकलती है अब तुम ऐसे रोक कर मेरी यह आजादी भी छीनना चाहते हो रुको रुको अरे इतनी देरी कैसे हो गए इतनी दवी बताती हूँ आज तो बहुत ड्रामा हो गया बाबा काम खतम करके मैं घर वापस आ रही थी एक बिवकूफ अचानक मेरे पीछा करने लगा मुझे शक हुआ मैं मुड़ी तु देखा कि वो ठीक मेरे पीछे खड़ा हुआ था अच सुनते ही मेरे तो होश उड़ गए मुझे तो लगा कहीं एक गवार मंगल सूतर जीब में रखकर न लाया हो पर मैं हूँ तो आपका ही हूँ पता है मैंने क्या किया बता मैंने उससे कहा कि भाई साहब मैं पहले सी शादी शुदा हूँ और दो बच्चों की मा भी हूँ मा चेरब पुरा लाल पीला हो गया वो लड़का कहीं ये तो नहीं लगता है शौक होगे तिवया वहां बैंच पर यही मम्मी मिली थी ना हा मा अरे बापरे लगता है गई भैस पानी में तूने जो कुछ भी कहा सब जूट का पर मैंने इससे सब कुछ सच कहा है मैंने तो इस है और इसका दिल सोने का है बचपन से गुरु कुल में हम साथ ही पले बढ़े हमारी अपनी कोई फैमिली नहीं इसका मैं हूं और मेरा ये है अगर आप चाहें तो रिष्टे की बात आगे बढ़ाते हैं हाँ बिलकुल बढ़ाते हैं एक ही बार मिलके आप फैसला कैसे कर सक बाबा मैं इसे अकेले में बात करना चाहती हूं हाँ बिलकुल बात करो मैंने तो इससे घंटा भर बात की बाई मुझे तो लड़का अच्छा लगा आज तक जितने भी लड़के तुमें देखने आये तुमने सब को खरी-कोटी सुना दिया फर ये उन जमूरों जैसा नह सपना है पर मुझे लगते हैं मुझे कभी भूलकर भी शादी नहीं करनी चाहिए तुमारी सुने की प्राबलम के बारे में जानता हूं पर ये प्राबलम इतनी भी बड़ी नहीं कि तुम किसी को शादी सही इंकार कर दो प्रॉब्लम तो तब होगी जब मैं तुमसे शादी करूगी मुझे पत्नी बनाकर कदम कदम पर तुम्हें मुश्किलें जेलनी पड़ेंगी शुरु शुरु में तुम्हें श्याद सब अच्छा लगे पर जिन्दीगी बर जेल पाओगे इसकी कोई गैरंटी नहीं है पत्नी का मतलब सुक तुक बाटने वाली ना कि जिन्दीगी भर का बोज और इसके लावा एक बर फिर मैं किसी अपने के मौत की बचा नहीं बनना चाहती मा मा के सैंडल्स गायब है मतलब आज भी सबजी लेने मांकिट गई है चलो अच्छा हुआ आज मैं गाने सुनते हुए दांस करूंगी अरे यार लाइट चली गई इस लाइट को भी अभी जाना था क्या नो प्राब्लम वाक मैं तो है जोती स्कूल से वापस आ गई पागन लड़की मां याव याव मां मां मेरी बचा से मां चली गए और मुझे पता तक नहीं चला जो भी मेरे साथ रहेगा उसकी जान पर खत्रा मंडराता रहेगा इसलिए मैंने लोगों की भलाई को ही अपनी जिंदगी बना लिया है अब हर कोई मदर टेरीसा तो नहीं बन सकता लेकिन उनके बताय रास्ते पर तो चल सकता है और भलाई के रास्ते पर चलने के लिए मैं हर बार अपने पती से परमिशन बिलकुल नहीं मागना चाहती मैं सिर्फ अपने पती का घर संभालने में जिंदगी नहीं बिता सकती एक मिनट तुम्हारी शादी ना करने की वज़ा क्या है तुम्हारा कुछ ना सूंपा न या लोगों की भलाई में तमाम जिंदगी गुजारना एक बार फिर से कहता हूँ मैं तुम्हें बेगा चाहता हूँ पर फिलाल तुम्हारे जिंदगी में बहुत कन्फूशन है इस ओके जब ये कन्फूशन दूर हो जाएगी मैं तुम्हारे सबनों में आने लगूँगा और जब आने लगूँ तो बाबा के हथ मेसेज भी चवा देना फिर मिलेंगे एक और बात देख ले ना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी ज़रूर छलो बाए तो क्या पढ़ाया टीचर ने सोना था अपसराय दिल से सोचती है आज देख भी लिया पर वो मेरी होके रहेगी कोई पसंद आई बाई हाई श्योती तुम्हारी मर्दी के बिना तुम्हारा पीछा करना घलत है उसके लिए अब तुम्हें फोडोस इतनी पसंद आई गई हैं तो ये घलती मैं बार बार दोहराने को तैयार हूँ हलो एथर उधर क्या देख रही हो मैंने सोच लिया शादी तो तुमसे ही करूँगा मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊँगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खाके कहता हूँ देवदास बन जाऊँगा मैंने तो बोल दिया अब तुम्हारी मर्सी पापा मोल रहा हूँ दमाज जी ने एक वीडियो भेजी देखी कैसी लगी वो एक तम हीरो लगता है पूर रख दीजे बाबा बेवडे कहें के पूरे शराबी है आप जितना पीनट पीओ ठीक है ठीक है पूरे हो गया न कार्तिक पूर्णिमा के दिन तुम्हारा व्रत भी पूरा हो गया देवी मा तुम्हारी सारी मनो कामनाई जरूर पूरी करेंगी ये लो थाइंक्यू दिदी संभल के जाना देवी मा इस उम्र में लड़कियां अपने लिए अच्छा वर मांगती हैं पर मैं चाहते हूँ कि मेरी शादी ही ना हो मैं नहीं चाहते कि मेरी वज़ह से कभी किसी को कोई कश्ट हो प्लीज किसी तरह बाबा का मन बदल दीजे और जगन का भी जो हर जगा परचाए की तरह मेरा पीछा करता है प्लीज अरे वादे कुस के सादी चल रही है अरे में लिए सादी देखो अरे तरए अरे वादे वाद अरे अरुह ख्लीज ख्लीज आरेवाद हुआ हुआ है फाद में या है है अरे बेटा कबसे मैं चिल्ऩा अ रही है के तुम्हारी सारी में आग लगी है तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा था क्या श्व शराबे में कुछ शुनाई नहीं दिया होगा इन सुनाई नहीं दिया लेकिन सारी में आग लगने की बास तो आई होगी हर जगा तो दिये जल रहे हैं इसलिए शायद ध्यान नहीं गया होगा चलो जाने दो इस लड़के के रूप में आकर स्वैम बोले नात ने तुम्हें बचाया है नहीं तो अनर्थ हो जाता कब से कम अब तो समझ जाओ जूती तुम्हें भी कोई ख्याल रखने वाला चाहिए इसलिए नहीं बोल रहा हूं क्योंकि मैंने तुम्हारी जान बचाई है मैं चाहता हूं तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ आगे जो तुम्हारी मर्जी वैसे तो स्कूल के अंदर भी साफसुत्रा टॉइलेट बना हुआ है लेकिन खुले में पेड के दीचे थंडी हवा में सौच करने का मज़ा कुछ और ही है कितना मज़ा रहा है जोने बारे हुआ अरे चूब हो जा अलका होने के टाइम पर काई कुछ डिस्टरब कर रहे है चूप चूप आज में इस पेड को इतना पानी दुगा कि यह हरा बरा हो जाएगा अरे ज़ाएगा उपरसे बसीरा चूट रह और यह बंद भी नहीं हो रहा है यह केसी बाएगा बागो यहांसे ये रायता किसने भालाया? बोलो मुँमें दही है क्या? सज बोल दिया तो इनकी भी मेरी तरह पैंड के लिए हो जाएगी अरे तुमें ही कुछ बोल दो मैंने सारा सामान उतरवाकर रूम बन करके रूम की चाबी इन्हें दे दी थी सर हाँ दी थी ना मैंने चाबी आपके कमरे में रख दी थी तो फेर ये कैसे हुआ? अगर चोर घुसता तो चोरी करता ना ऐसे तहस ना इस थोड़ी करता किसने तोड़ा ताला? ताला तोड़ने वाले का पता चल गया तो दुम दबाके भाग जाओगे और वाच्मेन जब रात को हंगामा हुआ तो तुम कहाँ पर थे सर वो क्या है कि मैं जानता हूँ तुम्हें सारी गलती तुम्हारी है रोज रात को पीके टुन हो जाते हो तुम्हारी कंप्लेंट सुन सुनके मेरे कान पक गए है सबसे सचे इंसान शराबी होते हैं साहब अगर डियो साहब यहां इंस्पेक्शन के लिए आ गए तो क्या जवाब दूगा हुए और कोई रास्ता नहीं है ध्यान से सुनो जब तक कैंटीन का स्टाउक नहीं आता तब तक तुम सब खाने के इस नुकसान को अपने जेब से भरोगे और बच्चों के लिए खाना लाओगे और तू वाच्मेन सुन ले मेरे तेरी सैल्री काट लूँगा जाके भूत पकड़ो साब हम गरीबों का गिरेवाद छोड़ो पता नहीं ये भूत अब किसका बैंड बजाएगा प्लेट ठीक से पकड़ो बिटा यहां जितने भी टीचर हैं सब अपने अपने घर का खाना खाते हैं और तुम बच्चों के साथ बैट कर वही खाना खाती हूँ जो बच्चे खाते हैं बहुत अच्छा लगता है मौसी अंडा दो जानती हूँ तुम्हें तो दो अंडे भी कम पड़ेंगे चलो शुरू हो जाओ टीचर पहले खुद खाती है उसके बाद बच्चों को खाने देती है टीचर आपको अंडा पसंद नहीं है ना तो ये भी तुम्ही खालो थैंक्यू वैसे एक बात बताओ तुम्हें सब अंडा बेटू कहकर क्यों बुलाते हैं वो क्या है ना टीचर जब मैं अपनी मा के पेट में था तो उन्हें प्रोटीन नहीं मिलता था इसलिए मेरा पैर तेड़ा हो गया अब मैं बहुत प्रोटीन खाता हूं ताकि मेरे बच्चे भी ताकत वर हो इसे पूँचे सब इस से भुकड संजय क्यों बलाते रहते हैं तुम्हें सब भुकड क्यों कहते हैं? क्योंकि मैं रोज 3-3 तिफिन भरकर चावल ले जाती हूं इस वाले तिफिन को मैं अभी खाऊंगी ये वाला चावल मैं रात को खाऊंगी इसमें पानी डालकर रखूंगी और सुबह ना धोकर नाश्ते में खाऊंगी मेरे पापा नहीं है, हमारे सर पर पाँच लाग का करजा है हम खाने का पैसा बचाते हैं, ताकि ये करजा जल्दी खत्म हो जाए टीचर स्कूल का खाना नहीं होता तो हम कुछ नहीं कर पाते अपनी मा को आज किसी होटल में खाना खिलाना आप तो मेरी टीचर है ना, मैं आपसे पैसे नहीं ले सकती और आज के बाद कोई भी एक दूसरे को ऐसे नामों से नहीं पुकारेगा तुम्हारा नाम बिट्टू है और तुम्हारा नाम संध्या है, ठीक है? ओके टीचर टीचर, प्रिंस्पल साब आपको बुला रहे हैं तुम चलो मैं आती हूँ मैं कम इन सर? कम इन प्लीज आओ आओ जोती बेटा अगले हफते एक्जाम्स हैं तो हमें क्वेश्चन पेपर तयार करने होंगे अब अगर ये काम मैंने किसी और को सौंपा तो काम पूरा होने तक इन बच्चों के भी बच्चे स्कूल में आकर पढ़ने लगेंगे लेकिन जोती तुम एक जिम्मेदार टीचर हो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज भले ही थोड़ी देर हो जाए लेकिन एक्जाम के पेपर्स तुम तयार कर लो रहे प्रुम में लेकिन अजिए पेपर्स कर दुम अपेपर्स कर देर समय हो को में हो आए अई मेरी पैंट फिर से की लिए होगी नौकरी से जदा मुझे अपनी जान प्यारी है नोदो क्या रहा हो जा बाबा कि अॉय के बाबाबा जे गभान है रहा है टो अ झाओ तर यार है विरन पहल falls ब खुबंज जूअ copper exposeा. अईंसेल यूम is अ भी जी पहा dunno. थहार को जइ पना मूफसाम बốn जागान श कसके लागा. बाख हम्ना को बिशिधिए कि भीया कह रहला, इफ języ ब कर दो ब जए इएू法 Love? कि अंहलhmenOR में झाहुजए है, आँ! आँ! वज़ बुझा सकता है मुचित! है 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 इस लड़की ने आपकी जान बचाई है बाल मार शुक्रिया बेटी बता ना बेटा बने बेटी तुम नीचे किस वजए से आई बताना चुप क्यों है बेटा बस नुझे पठा चल गया बाबा पता चल गया Какेसे पता चल गया मुझे मेहसूस हो रहा था वही तो पोछ रहा तुम्हें आप मैहसूस कैसे हुई क्या तुम्हें वो बजली के तारों की बदबु अच्छी भी और बुरी भी बुरी भी इसे इसे से इसे सुगो है ओर रहा है ना आ रहा है ना इन्हें सुंकर अच्छा लग रहा है बाबा हाँ फिर से फिर से बहाँ अची कोछ बुख अरे वह बेटा तु सुंग सकती है तरी शक्ती वापस आ गई बेटा यह बगवार तु सुन सकती है बेटा बगवार तरह लाग लाग शुक्र है आजा आजा अचा एंचा में वाइ बुताओ छुम्र Hai जुक्त बहुता राच एंपने कीवार में बगवार पनेडनर desires जूअ महले जूऑ की यह तरहे है अचा जूए यह यह तरहुव को थे रिए हारी ना अच्छा लगा ना क्या बात है मैडम आपने लड़कों वाला पर्फियूम लगाया है क्या हां सही कहा तिम ने पर इसे कैसे पता चला अरे वा जी होती मैम तो दिन पर दिन खुबसूरत ही होती जा रही है बहुत सुद्धर पाइब गुद मॉर्णिंग मैम गुद मॉर्णिंग फीचा बच्चों मैं अपनी आँखें बंद करने वाली हूँ जो बच्चे नहाए नहीं है या जिनकी यूनिफॉर्म गंदी है सब अपनी अपनी सीट पर खड़े हो जाओ तुम सब के सब नहाए नहीं यास मीज़र और क्यों मिस बताओ मैं बताओ मेरी मम्मी आपके बारे में क्या कहती है उस खराब नाक वाली टीचर को कुछ नहीं पता चलेगा मेरी मापके बारे में क्या बोली पता है प्लीज अब मुझे और कुछ नहीं सुनना आज मैं तुम लोगों को यहां नहीं पढ़ाओंगी आज तो बाल बजगे आज तो बाल बजगे है कि और को बचले प्ज़एंगीा करें प्राण ग्राण कर दो कि लिए बस्टां औरा दो जोगे कर दो कि अट है कर दोल कि अछूड़ को कि अ कर दो अए है इस साइट से ट्रेडर्स एन कंस्ट्रक्शन वोकर्स यूनियन के लीडर मिस्टर चड़ा की डेड बॉडी मिली है मौत की वजह अब तक साफ नहीं हो पाई है पुलिस की टीम अपनी तरफ से मामले की गहराई से जाच कर रही है सेंट्रल हेल्प मिनिस्टर का काफला कभी भी यहां पहुच सकता है बताय जा रहा है दोरों करीबी दोस्ते जाइट सर सर मिस्टर चड़ा आपके बड़े ही करीबी दोस्ते उन्हें माने से किसी को क्या पाइदा हो सकता है क्या कर रही हो फाल तुका सवाल मत पूछो जाओ यहां से सबसे पूछता जारी है यहां काम करने वाले मिस्टर राम सिंग ने सबसे पहले लाश देखी था हमने सारे वरकर्स को यहां बुला लिया है और एक एक करके पूछताच कर रहे हैं समझ नहीं आ रहा है उनकी मौत कोई हाथसा है या फिर मॉर्डर दफ्तीश जारी है बड़ा घूर घूर पर देख रहा है जिन्नोंने वोट दिया उनने तो पलट के देखता भी नहीं इसकी डर से पटी हुई आखे देख रहे हो तुम इन आखों में मौत का डर नहीं है यह आंक़े कातिल के डर से पटी हुई यह कातिल का काम नहीं हो सकता अब कातिल एक था या दस थे मुझे फर्क नहीं पड़ता जो कोई भी था पास पास के सारी CCTV फुटेज चेक करो, क्या कर रहे हो, फोकस करो जार, गंट्रोल सेंटर, मिनिस्टर के घर पे, एक बार और कई है, सर चेक कर लिया, कोई फुटेज नहीं है, क्या, नॉर्थ साउथ में भी कोई फुटेज नहीं सर, एस्ट वेस्ट के इलाके में फुटेज ये तुम क्या बोल रहे हो, वो मिनिस्टर हमको मारी डालेगा, सर, मिनिस्टर को किसने मार दिया, क्या, मेरे भाईया की मौक कैसे हुई, पहले भाईया योगा कर रहे थे, थोड़ी देर पुजा पाठ किया, फिर किसे ने मार दिया, पोस्ट मॉर्टम के मुताविक, रुद्राक्ष माला की वज़े से इनकी मौत हुई है, बाहर से किसी के आने या जाने का कोई सुबूत नहीं मिला, सीसी टीवी फुटेज में भी आपके भाईया और चड़ा जी की मौत के दस मिनिट से पहले से सारी फुटेज पूरी तरह से बरबाद हुई है, इस खून और उस खून के बीच कोई ना कोई कनेक्शन है, मैं खुद कई बार से बचेक कर चुका हूँ, किसी तरह का कोई सुबूत नहीं है, पॉसिबल नहीं है, भाई फोटो निकाल लिए, ये लिजे, फोटो देखिए, ये दो किसी हाथी का प्यार लग रहे है, ये कैसे बचगा तेरे से, मैं अभी फोरंसिक वालों को बलाता हूँ, बैं जल्दी से बुला, कितना कन्फ्यूशन है, बड़ा ही रेर केस है, ये पैर का निशान हद से ज्यादा भारी है, ना ये किसी आदमी का लगता है, ना औरत का, खुल के बोलना, जब भी कोई आदमी चलता है, भले ही वो 35 किलो का क्यों नहो, निशान गहरा बनेगा, और औरत होगी, तो 85 किलो की क्यों नहो, निशान हलका ही बनेगा, पर इस निशान में आदमी और और औरत दोनु का असर दिख रहा है, मतलब किसी किंणर का काम है, बढ़िया सवाल, करेक्ट जवाब देने के लिए, मुझे इस पैर के निशान को चेक करना होगा, माइक्रो मिलिमीटर रेंज की अक्यूरसी पर, फिर सारे फैक्ट्स को मिलाकर, चारों तरफ की डेंसिटी पर गौर करने के बाद ही कुछ बता पाऊँगा, तो इसमें दो दिन लगेंगे, मैं टूर से लोट कर ये काम कर दूँगा, बाई गाइज, बाई, बाई ब्रो, तेरी टूर तो यही कराऊँगा, सर, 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 यहां पर खून हराबा मंगा, यह, दो दिन की कीमत तुझे पता है, नहीं सर, नहीं पता, दो दिन पहले, मेरा भाई सिंदा था, अब मर चुका है, काम अभी, चालो कर, तो स्वीट, थांक्स, हैपी टीछस टे, थांक्यू, कहा था ना मैंने, हमें ज़रूर मिलवाईगी, तकदीर, कॉफी, विदाट शुकर, यह मत सोचना, मैं कॉफी पिलाकर भगभग सुनाते रहूगा, मेरे, माबाप के मरने का मैंने कभी अफसोस नहीं किया, क्योंकि मैंने कभी उने देखा ही नहीं, पर मैंने तुम्हें तो देखा है, और अगर तुम मेरी जिन्दगी में नहीं आई ना, तो बहुत ज्यादा अफसोस होगा, कहे ना जोती, मैंने जिन्दगी में बहुत दुख देखे, अब सुक चाहिए, और तुम मिल गई तो, कमी पूरी हो जाएगी, जब भी जवाब देना हो, कॉल कर लेना मुझे, बाई, अरे बापरे, सपना था, मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ, देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाईगी जरूर, बाबा, मैं अपनी फ्रेंड की शादी में जा रहे हूँ, खाना खा करी आऊँगी, बाई, जोती बटा, तेरी फ्रेंड्स तेरी शादी में काब आएंगी, ये तो अब आप ही डिसाइड करेंगे ना बाबा, अरे, माटब तु तयार है, हाँ बाबा, जितने में लड़के मुझे यहां देखने आये, सब ने सिर्फ और सिर्फ मेरी कमजोरी ही देखी, और कुछ के नजर सिर्फ हमारी इस चोटी सी जमीन जायदाद पर थी, पर जगन वैसा बिलकुल नहीं है बाबा, उसे पता था यह फैसला आसान नहीं है, पर उसने मुझे पूरा बक्त दिया, वाह, बताब तु तयार है, बहुत बड़ी है, मैं तयारी करता हूँ, देख लेना, तयारी मेटी, बहुत अच्छी, वाह, बदा आग्या, फुट्प्रिंट के डेंसिटी से पता चलता है, कि कातिल कोई किन्दर ही है, सर, आपने बिल्कुल सही कहा, ये एक लड़की का ही बाल है, मुझे ये सब मत बता, उसका नाम बता, कैसी दिखती है, कहां रहती है, इस बाल की मदद से हम उस तक पहुँच सकते हैं या नहीं? इंपॉसिबल है सर, इंडिया में ऐसा सिस्टम है ही नहीं, इंडिया क्या, कहीं भी मुम्किन नहीं है, मुम्किन है सर, जिस टिग्रेट को पीकर फेक देते हैं उससे, जिस चुइंगम को खा कर थोक देते हैं उससे, डियने टेस्ट के इस्तिमाल से उस इंसान का चहरा बना सकते हैं, एकदम सेम टू सेम, ऐसे आर्टिस कहां मिलते हैं? अमेरिका में, अम्रीकियों का दिमाग काफी तेज है, यह आविश्कार इंडियन नहीं किया है, प्लीज कम, प्लीज कर दो कि अपड़ा हैं, आविश्कार बना अवज़ा, प्लीज कम, झाल उस मिलते हैं, प्लीज कम, लीज कम, व्लीज कम, व्लीज कम, पूरा यखीन है यह बाल इसी लड़की का है? येस, अफकॉस, हंड़र्ड पसेंट इसका फोटो निकाल और आधार काड के डेटा से मैच कर और घसीटे हुए लेया काम हो जाएगा भाई काम हो जाएगा भाई चल बता, जिनको मारा उनसे तेरी दुस्मनी के थी क्यों मारा उनको, चल बता मुझे कुछ नहीं पता, मैं सिर्फ एक टीचर हूँ मैं तो कीडे मकॉलों तक को नहीं मारती एक इसान को कैसे मारोगी याकीन कीजे यहाँ तेरी क्लास चल रही है क्या? मैं जानता हूँ, तू नहीं मारा उने मेरे पास सारे सभूत हैं जली से बोल, क्यों मारा उने? मुझे कुछ नहीं पता तुम सब मुझे मारना चाहते हो, तो मार डालो पर सच में मैंने कुछ नहीं किया मैंने किसी का खुण नहीं किया मैं सब आप नहीं कर सकती हुदे किसी और ने मा रहा हुआ है बेबी हमारे सामने अक्टिंग डिखाएगी हां प्यार से पूछेंगे तो घुमाएगी हम सब मिलके तुझे इतना प्यार देंगे कि तिरा मुझ अपने आप ही खुल जाएगा हेरा शुमा प्याश्ना आप में तो ंत्राफ ने उस्डराफ प्याश आप प्याश्नुमा प्याशि कि अविएग्स आता मिल cone जबे खिल कि में ने आता एएणी हुआग अपनी साड़ी तो ले ले साफुआ मेला नो contains great वह बज़ कर दो जा रहे थी है वह बज़ को जा रहे थी है वह बज़ कर दो जुस्पा क्यों है? ए! क्या हुआ? पता नहीं भाई जो जा के देखना दिसले की साईσा! देल के गचार से पजार फिर साई की आजिए शिर फिर सेन झाल हुआ हुआ है तुकॉर हैं जिए नहीं परचाना है तुक नहीं परचाना मझें टा देवर्ना छोडूगा नहीं तु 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 मर गय था ना मुझे मरे हुए तो आज पूरे 32 तिन हो गय है मैंने तुझे मारा नहीं मुझे मुझे कुछ मत करना मैंने ही तुम्हारे सारे आद्मियों को मारा और बचे हुए श्यतानों को भी मार डालूंगा हया चोरनों मुझे बच मत्मार आदा है, सब 20-00 को… बोल सो अखात your आट इस फॉर बैस No ... ... ... .... .... ... curse ... ... ... परमाद के मिलाए एंप है कि अ झाले बढ़ती खंप फोगूओ कर्णादा टो परमें चारती लोकर कर फूर दो न फूरती अगूरती लोगूदी कर दोारती लोगू़ूदी कि अगूदी लोगूदी कि अजराना अगरतीय लोगूदी कौन है यहाँ प्लीज जवाब दो कौन है यहाँ कोई तो मुझे बताओ कि यह क्या चल रहा है तुम कमाल हो सच में मैं अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताओं तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया न तो कसम खाके कहता हूं देवदास बन्जाओंगा तक्दीर ने हमें मिलवाया भी तो किस रूप में तुम सोच रही होगी कि मेरा यह हाल हुआ कैसे यह बताने के लिए तुम्हें पूरी कहानी सुनानी होगी जोटो कड़ेंगे क्यारे शाणे चाही गिर जाती तो लेकिन गिरा तो नहीं न चाल बी और निकल क्यारे शुटु गदने पानी गिलास दोता है तो बदभी आती दोंग जासे न चाहीं कि तो यहां को पानी पानी में गिलास दोता ने नूट पानी में कियो तकलिफ यान में रहरे हूं ? तबरी न्य दिखा थाय ऑँ है रहा। अ मोओ दो ? आपे यह के संपिदだ। cular? तुखने के लिए चृते है, माली कार-गंदी कर दी। वेलाट निया देखे में माली। यह सक आता, माली किन और समय मुछित बंप शहुरा है। अपन क्या गलत बोदा सब, यह बगड़, यह दुकन आपकीचे न, काम दंदा एकदम टकाटके, एक चाय कितने की, दस रुपे की न, उसमें दो रुपेया लेबर, तीन रुपेया टोटल खर्चा, बोले तो पर गिलास पाच रुपेया कमाई, और अख्छा दिन में हजारो गिलास चाय बेशते हो, फिर भी आपका ये छोटू गंदे पानी में गिलास दोता है, गिलास होट को लगाओ के नाक के बाल जल जाते, चलो उसका भी वांदाने, ये भजिया तो खाने की चीज़ है न, इनको तो कम से कम लखके रखने का न, मामू, सड़क की सारी धूल मि करवा दूँगा, फुटले चल, मामू, आपन धूला है, समझा, तू पुलिस की बारात मत बुला, आपनी बारात रेडी है, देखाऊ तेर को, ये चाई की नहीं गंदगी की दुकान है, ना इसने हाईजीन कैप पहनी है, ना भजियों को ढखकर रखा है, ना नो स्मोकिंग भोड लगाया है, और चाई पती में मिलावट है, सील इट! तू जानता है किसकी दुकान सील कर रहा है, दुकान सील करने से मैं डर जाओगा क्या, मैं टी शॉप ओनर्स यूनियन का लीडर हूँ समझा, इसी शेहर में मेरी 152 दुकान है, तेरे जैसे 36 ओफिसर आय और गए, एक घंटे में ये सील उखाड के तेरे मूँ पर ये जानकारी देने के लिए धन्यवाद है, इसकी 152 दुकानों पर मुझे ताला देखना है, पोई पूछे तो बोलना, फूद सेफ्टी डिपार्टमेंट असिस्टेंट कमिशनर जगन का ओडर है, किसी कबाप ये सील नहीं हड़ा सकता, तेरे ज़वाट, माजवाट, ये पिंटर भाई, वो नमबर ब्लेट पेंट करने गए, बोले तो थेर कुकाला भीला कर दूँ, सर, आप एक्या कड़ा गेटप है, सर, देर से क्यों आयों, रास्ते में नेक काम करने के लिए रुख गया था, ऐसा नेक काम? एक अक्सिडेंट हो गया था, सर, हॉस्पिटल गए थे क्या? नहीं, विडियो बना के फेस्बुक पे फीलिंग साड वाला पोस्ट डाला, आपको भी टैग किया है, सर, ये साइकल और साबान लेकर, जल से जल्द ऑफिस में आकर मिलो, सर, सर, वो, सर, पूरी दुनिया पोस्ट करती है, तब तो कुछ नहीं सर, कल चाय की दुकान, आज कहा रेड मारनी है, आज कोई रेड नहीं, बहुत भूक लगी है, चलो कहीं खाते हैं, ए सकसे न, भूक लगी है तुझे, पानी तक नहीं पूछते, आज पूछ रहे हैं, भूक लगी है कि नहीं, जवाब क्यों नहीं दिया तुमने, दो दिन स खाता हूं, कोकट में तो नहीं खाते हैं, सर, मैं पैसे देता हूं, यह लेता ही नी, सर, यहाँ सेल्फ सर्वेस है, आप बैठिये, मैं खाना लेक्या आता हूं, पर पहले पैसे देना, ठीक है, आज यूपी आई से देता हूं, प्लीज, आप ऐसे भीड में आएंगे, तो मैं कैसे काम कर पहूंगा, आप लोग फ्लीज ब्लाइब में आईए, सर, खाना सूंगने के बाद मैं रुकता नहीं हूं, मैं दूसरे आज से खालूंगा, चार्ज, अच्छा, हम खाने नहीं आएं, रेट करने आएं, सर, वाश बेजन बहार है, आप अंदर नहीं आ सकते, अभी, स्रॉरी सर, दाल गाज देली थी, सर, वो मैं, जितना पूछा हो थो ना बोलो, बोल कहां से लिए, सर, यह मैं न्यू लेजेंश से लिए था मने सर, बोल डाला, क्या मिलाते हैं उस दाल में? पैकेट पर लिखा है साब, देसी घी वाली दाल है, हम फूट सेफटी ओफिसर्स हैं, जूट मत बोल, ओ, ओफिसर हो, तब तो सच बोलना ही पड़ेगा, जानवरों की चर्वी मिलाते हैं, हेस्ट बढ़ता है उससे, पबलिक दाल के साथ उंगलियां भी चबा डालती है, कितने कमीने हो तुम, दाल में चर्वी मिला रहे हो, उस होटल को वेजिटेरियन समझ के लोग वहाँ खाना-खाने आते हैं बे, लिखते हो देसी की और मिलाते हो जानवरों की चर्वी, क्या ये खलत नहीं है? इसमें खलत क्या है? घी आती कहां से? मक्खन में से घी निकलता है भाईया सबको पता है, गाय के दूद से धही जमाते हैं और फिर उसे मत कर मक्खन निकालते हैं पर ये बातें तुम्हारे पल्ले नहीं पड़ेंगी, तुम लोग अपना रेड़ बताओ, जेब गरम करो, और यहां से चलते बनाओ मेरी जेब गरम नहीं होती है, भेजा करम होता है ये तुने अच्छा नहीं किया, अब तुझे हॉस्पिटल भेजता हूँ तुझे भेजने की ज़रत नहीं, मैं खुछ जाने वाला हूँ सेलट सक्सेना, सर, पढ़ो इसकी एक्सपारी डेट क्या है 23.05.1983, यह तो कंपनी खुलने की डेट है, सर, जो जानकारी ज़रूरी नहीं है, वो तो क्लियर है, पर एक्सपारी डेट को काटके मिटा दिया गया है इस पैकेट को लेकर आओ मेरा साथ इस ब्रेट की एक्सपारी डेट बताना चापा तो आज के उपर, पढ़ना नहीं आता क्या साफ साफ देखने रहा है, तुम्हें पढ़के बता दो मुझे अरे भाई धन्दे का टाई में दिमाग बत कराब करो, लिखा इस पे, जाओ जाके अपना काम करो एए, ये अपना काम ही कर रहे है, क्या? क्या घूर क्या रहा है, हम फूड सेफटी डेपार्टमेंट से आएं साफ जी और पैकेट ऐसा ही है, तो के बास कहें के, पबलिक को मामू बनाने के लिए एकस्पाइरी डेट मिटा के ब्रेड बेच रहा है, किसी पैकेट पे डेट नहीं है सर सिर्फ ब्रेड ही ऐसी चीज है, जिसे घरी मरीज खरीद कर अपना पेड बार सकते है और तुम उसे खराब होने के बाद बेच रहे हैं, ब्रेड की शेल्फ लाइफ सिर्फ चार दिन की होती है, अगर दस दिन बाद कोई खाए ना, तो जानते उस इंसान का क्या हाल होगा हो ना क्या है, सर्, बीमारों का ईसी ऐस्पताल में आएंगे, इस कैंटीन का धंदा चलेगा है ना, वो बात नहीं है सब, इस कैंटीन के कॉन्ट्रेक्टर का नाम क्या है, साहब केंटीन के कॉंट्रेक्टर का नाम क्या है क्या पूछ रहे हैं मुँमें ब्रेड भरिये क्या बोलना वह इस हॉस्पिटर के डीन है सेर मेरे कुर्सी कट जाएगी अखेली सिर्फ तेरी कुर्सी नहीं कटेगी सब्सक्राइब के कहे मुताबिक फैक्टरी के सामने ही खड़ा हूं अगर कोई गाड़ी बाहर निकले तो उस पर नजार रखना अगर ब्राउन गाड़ी आतो रही है ठीक है उस गाड़ी का पीछा करन ठीक है सार कहां तक पहुचे सार नॉर्ट साइट व्लाइवर के उपर चीक है पीछा करते रहो सकसे ना सार काड़ी शहर से बाहर निकल चुकी है इसका पीछा करता रहा तो कण्या कुमारी तक ले जाएगा सार यह मुझे कुछ भी हो जाए वो गाड़ी हाथ से नहीं निकलने चाहिए पीछा करते रहो सर्कारी अफसर होने के बावजूद कच्रा उठाना पड़ रहा है कर दो जाए पाड़ी कच्रा गिरा के चली गई अलो जाते चार चार चिलाते रहते हैं मगर अपना फोन चार्ज नहीं करते हैं सक्सेना अरे सर मैंने कुछ नहीं बोला मेरे मूझ से निकल गया है सर अब क्या करना है सर कच्रे की तलाशी लो सर मैं एक ऑफिसर हूं और मैं एक सीनियर ऑफिसर जो हुक्म मेरे आका सर ये क्या है अच्छा खासा ड्रम तोड़के फैंक दिया लोग इसमें पानी वानी भरके रखते हैं हमारे घर में तो राशन रखा जाता है इसमें इसे बेच के दो ती नजार तो मिल जाता सर वही तो मैं भी सोच रहा हूं सक्सेना धूनों यहां कहीं एसा टुकड़ा और है हाँ सर अरे पाप सर यह धून रहेंगे कोई फूड कंपनी फॉर्मलिन का क्या करेगी सक्सेना समझ गया सर इस्क्यूज मी रुख जाईए आप लोग कौन है और यहां पर कैसे आए वो तलाब से राइट लेके गोल्चकर से लेकर यहां पहुंच गया और बोलूँ फूड सेफटी ओफिसर्स यह क्या नोटंगी है हार हफते आप लोग चले आते अपनी खातिर करवाने के लिए पिछले हफते ही आपकी टीम आई थी हमसे दूद का सैंपल लेकर गई उसे सर्टिफाई भी किया है ओके करके अब धिर से यहां आने का क्या मतलब रब जेंग यह सर्टिफिकेट एम्स का है यह पूने इंस्टिट का और यह तुमारे अपने डिपार्ट्मन ने इश्यू किये है अगर कोई प्राब्लम है तो उनसे जाके बात करो ना उसकी ज़रत नहीं है प्रभागर अरे तुझे तो निकाल दिया था ना तू ले क्या है इनको हम इसे लाए हैं चला हाट सुनिये तो सर मुझे अपने बहुत से बात करनी पड़ेगी अरे ओ जीनियस इधर जैमर लगे है कॉल वाल जाएगा नहीं अलो सर एलो बोलने से फोर नहीं लगे या प्रभागर सर बिना बॉस के परमिशिन के आप चेक नहीं कर सकते आप चेक नहीं कर सकते सक्सेना जब तक दूद में मिलावट की जाज पूरी नहीं हो जाती ना कोई अंदर आएगा ना कोई बाहर जाएगा इस दूद में क्या क्या मिला है सब प्रोटीन की मात्रा बढ़ाने के लिए दूद में मेलमाइन मिलाया गया है मेलमाइन क्या है मेलमाइन एक güzel जब एक ही लिटर विए पानी मिलाकर रोसे चार लिटर बनाते है तो दूद के अंदर का प्रोटीन लेवल भी घर इस प्रोटीन की कमी करने की लिए यदि मेलमाइन मिलाते है नेक्सट दूद को गाड़ा बनाने के लिए इसमें यूरिया भी मिलाया गया है वो भी मैक्सिमम लिमिट से डबल मात्रा में है सर नॉर्मली सौ मिली लीटर में सतर मिली गराम ही अलाउड है पर इसमें तो 200 मजी है सर यूरिया यूरिया तो खेतों में भी नहीं डालना चाहिए और तुम दूद में मिला के और क्या के मिला है सर, दूद को चिकना बनाने के लिए कॉस्टिक सोडा भी यूज किया है ये क्या दूद में सोडा डाला हुआ बेवडे लोग दूद में दारू पियेंगे कॉस्टिक सोडा क्या होता है जवाब दो मुझे डिटरजिंट टॉयलिट और कपड़े दोने में काम हता है वो और तुम ज्याग बढ़ाने के लिए उसे दूद में डालते हो है ना सर दूद को लंबे समय तक प्रिजर्व करने के लिए Formiline मिलाए गया है Formiline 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 तुम्हें पता है Formiline का सही इस्तमाल क्या होता है लाश को सरने से बचाने के लिए इस कैमिकल को तो सुगना भी खतरनाक होता है और तुम इसे दूद मैं मिला रहे हो जिसे मासूम बिच्चे पीदे सर सही माइनों में ये दूद नहीं, स्लोप पॉईजन है मरने के बाद भी दूद का इस्तमाल होता है पर तुम लग दूद पिला कर जीते जी लोगों को मार रहे हो जरन दो पराओएव़ों के लगको 항상 सब बाद़गों कर म Bea आहीं चपारां हुआैकर के किते लींजव़ों का अց़ों के लींजडू़ों के लगी। अधवोती वहती आमवोती है रarrती है cowboy कब से कम अप तो समझ आउ जोती है मैं चाहता हूँ तुम खुद अपनी हिफाज़त कर पाओ हाँ सरे सारे से बुट सभी सलामत है सर ठीके दस मिनिट में बाश्टा हूँ सर गुट बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने साबित कर दिया कि तुम कितने काबिल हो जनता तो बस पुलिस लॉइंफोर्समेंट और इंजिनिरिंग डिपार्टमेंट्स के बारे में ही जानती है पर आज तुम्हारी वज़े से लोग फूर्ट सेफ्टी इसका नाम सूरच चडड़ा है ट्रेडर्स यूनियन का लीडर और टी शॉप ओनर्स एसोसियेशन का प्रेजिडेंट जब हमने इसकी दुकान के टी सैंपल उठा कर चेक किये तो इसकी चाय पती में अफीम मिलाया हुआ पाया गया पर चाय में मिलाने के लिए ओपियम आय के बाद ही पत्तों में सही ताकत, फ्लेवर और टेस्ट आता है मगर इन टी ब्लैंट्स को दो से तीन सालों में तैयार समझ लिया जाए और पत्तियों को जितना हो सके जल से जल तोड़ लिया जाए तो ताकत, फ्लेवर और टेस्ट इन में से कुछ भी नहीं मिलता लोगों सब जानते हैं रोज 6 लीटर पानी पीने से शरीर की 40,000 बिमारिया ठीक हो सकती है पर जो इनसान इसकी कमपनी का बना क्लीन वाटर पानी पीता है उसे 40,000,000 बिमारिया हो सकती है हर इलाके में ऐसे डारेक्ट नल से भरी पानी की बोतले बेची नहीं जाती है वहीं बिखती हैं जहां लोगों का आना जाना ज्यादा होता है इन बॉटल्स पर लिखा अड्रेस और दूसरी जानकर या सब जोटी होती है ये है विकी मलहोतरा प्राइविट और पब्लिक सेक्टर में जबरदस्त पहुँच रखने वाला बिजनिसमेन हेल्थ मिनिस्टर का एकलोता और लाडला भाई मिनिस्टर के रिसूक का फायदा उठाने का मौका कभी नहीं चुकता और इसका फेवरिट बिजनिस है सब जानते हैं ज्यादा उयल हमारी सेहत को नुकसान पहुचाता है पर अगर कोई इसका बनाया तेल इस्तमाल करता है तो उसकी जिन्दगी और छोटी हो जाती है क्योंकि इसका जो तेल है वो रिफाइंड उयल बिलकुल नहीं है रिस्साइकल डॉयल है अगर इस घटिया तेल को कोई पचास बार भी यूज़ करें तो भी इसका रंग नहीं बदलता हमेशा एकदम ब्रैंड न्यू लगता है और इसकी वज़ा ये है कि इसमें टार मिलाय जाता है इस तेल को एक बार इस्तमाल करने में कोई बुराई नहीं है पर पहली बार सिर्फ फाइस्टार होटल में ही होता है और उसके बाद उसका क्या होता ही हमने पता करवाया है और वहां से सीधा भजिया बनाने वाले और चाय बनाने वालों की टप्री पे जाता है सिर्फ कोकिंग ऑईली नहीं इसके और भी बड़े-बड़े बिजनस है जैसे पोल्ट्रिफा जो करीब पचास एकर जमीन पर फैला है किसी चूजरे को बड़ा होने में करीब 3-4 महीने का टाइम लगता है तब ही ये सेहत बंद रह पाते है और इसकी पोल्ट्रिफार्म में पढ़ने वाली मूर्गियों को कॉलिस्टिन नाम की एंटिबायोटिक के एंजेक्शन दिया जाता है जिससे सिर्फ 48 दिनों में ही इनका वजन बहुत बढ़ जाता है इस अबनॉमल ग्रोथ से इने खाने वाले कई बिमारियों के शिकार होते है खास कर अगर इने छोटी बच्चियां खा ले तो साथ से दस साल की उमर में ही उनका शरीर टाइम से पहले जवान हो जाता है उनके पीरियट की साइकल पर बहुत बुरा असर पड़ता है फिर धीरे धीरे बिमारी बढ़ती जाती है और यूट्रिस कैंसर हो जाता है अगला बिजनस वो चीज जो हर घर की जरूरत है दूद मेरे पास उनके खिलाफ दूद में मिलावट करने के सारे सबूद है और इसलिए मैंने कली उनके सबसे बड़े प्रोड़क्शन प्लांट को सील कर दिया था इतना नई हाइब्रिड केला जो कभी नहीं सरता सेपर वैक्स की पॉलिश करके उन्हें चमकाया जाता है स्टी मिडली को प्लास्टिक में पकाते हैं कुत्तों के मीट को मटन बोल कर बेचते हैं और ऐसी सेक्डों चीज है आज के समाने में खाकर सेहत बनती नहीं है सर उल्टा खाकर वो खराब होती है इस जहरी ले खाने को हम जितना ज्यादा खाएंगे उतनी ही तेजी से हॉस्पिडल जाएंगे अगर इस मिलावट को नहीं रोका तो कैंसर और ज्यादा बढ़ जाएगा और ये कैंसर कोई बिमारी नहीं है बलकि धन्दा है इसलिए मैंने उन जगाओं को सील कर दिया मैं अपने तजरुबे के अधार पर कह रहा हूं जगर मैंने तुम्हारे जैसा इमानदार आफिसर कभी नहीं देखा हम किसी एक को भी बचने नहीं देंगे अच्छा किया तुमने सील कर दिया मैं इन मुझरिमों को कट घरे में खड़ा करूँगा और इनके खिलाफ सक्ट से सक्ट लीगल एक्शन लूँगा सारे के सारे सबूत मेरे हवाले कर दो क्यों सर ताकि सारे सबूत उन्हें लटा दे सिर्फ सूंगे समझ जाता हूँ कि किसी चीज में मिलावट है या नहीं फिर आप तो मेरे सीनियर है आपकी इंसानियत में मिलावट है इतनी सारी फर्म और कंपनी बंद करने के बाद भी मुझे ताज़ुब हो रहा था कि अभी दक आपका कोई फोन नहीं आया उन घलत धंदे वालों ने एक बार भी मुझे रोकने की कोशिश नहीं की तब मुझे अंदाता हो गया तुम सब के सब मिले हुए हो आपने सोचा था ये सारे सुबूत आप मुझे से हाथिया लेंगे है न मैंने आपको ये वीडियो इसलिए दिखाए कि शाहिद ये सब देखकर आपके अंदर का सोया हुआ इंसान जाग जाए मगर अब ही आप इस मिलावट के ख़ड़े नहीं होंगे तो आपको भी जेल जाने से कोई नहीं रोक सकता अब ये लॉंडे पहले अपने आपको तो बचा ले सब के सब अपना जमीर बेच चुके हो चूँ बे सोचा पड़ा लिखा ओफिसर है तो लडाई नहीं जानता होगा ए चाहता क्या तू है जमीन खोद के गार दूँगा सारे भेड़ी ये सही जगाए कठा हुए हो अपने आपको सरंडर कर दो मेरे कंपनी में पैर रखते ही सभी ऑफिसर्स के पैर कांपने लगते हैं जानता है क्यों क्योंकि उनकी एक फैमिली होती है पर तू तो आनाथ है इसलिए तेरे अंदर डर नहीं है पर तू हम से डरेगा मैं सिर्फ भगवान से डरता हूँ इसलिए आखरी वार्निंग दे रहा हूँ जर्म कबूल करके मेरे सामने घुटने टेको और सरंडर करो वरना तुम्हारी आने वाली नसल भी वही जहर खाएगी जैसे तुम दूसरों को खिला रहे हो चुपकर हमारी नसले खाएगी नहीं बलकि दूसरों के गले में ठूसेंगी आज तो बस ये कमिश्टर हमारा पिला है कल अदालत और सारे मिलिस्टर हमारी जेब में होंगे सुन ऐसे सबूत हम अपनी जूती की नोक पर रखते हैं अदालत चाहे तुझे छोड़ दे पर मैंने ये वीडियो हर सोशल साइट पर डाल दिया है जो वाइरल भी हो चुकी है तेरे प्रोड़क्ट पर जो लोगों को भरोसा था वो मैंने तोड़ दिया वैसे हजारों वीडियो इंटरनेट पर वाइरल होते हैं लोग शौक से देखते हैं, फौवर्ट भी करते हैं पर फॉलो नहीं करते हैं अगर तुझे मेरे प्रोड़क्ट के बारे में पता चल गया है और माना कि तुने मेरे कंपनी सील भी कर दी तो उसी बिल्डिंग में मैं एक और कंपनी शुरू करूंगा लोगो बदल दूँगा, पैकेजिंग बदल दूँगा, प्रोड़क्ट का कलर भी बदल दूँगा, एड़टाइज भी अलग करूँगा और लोग मेरा माल खरीदने आएंगे जिस प्रोड़क्ट को तुने मिलावटी बता कर हटाया, वो वही रहेगा हम बोड बनवा कर और्गैनिक होने का दावा करेंगे, जिसे देखकर पबलिक दस रुपे जादा देगी, समझे मैं ऐसा हरकिस होने नहीं दूँगा जब तक जनता जीप की गुलाम रहेगी, हम फायदे में रहेंगे तुम को नाह कर रहे हो, लोगों के खाने में जहर मिलाकर अपनी जेबे भर रहे हो तुमें अपनी जर्म की सदा मिलनी चाहिए जर्म का मतलब जानता है, एक जमाने में लोग खितों से चुहे पकड़कर भुन कर खाते थे आज लोग चिकन सिक्स्टि फाइफ चिकन टिक का चिकन बरगर जो दिल में आए खाते हैं जो लोग पहले दिवाली और होली पर पकोड़े और भटूरे खाते थे आज मसालेदार चीज़े खाते हैं पहले सुबह उठते ही लोग चाय पी कर खुद को खुश नसी आज उठते ही अलग-अलग प्रोटीन शेक पीते हैं और वो भी मेरे बनाए हुए दूद की बॉटल में मिलाकर गठक चाते हैं यही तरक्की है पहले सिर्फ पैसे वाले और उनके बच्चे ही दूद पी सकते थे लेकिन आज रास्ते का भिखारी भी 10 रुपे की दूद की धाली खरीद कर पी सकता है समाच की जरूरतों को पूरा करने के लिए मिलावट ही सलूशन है हिंदोस्तान की पॉपिलेशन 130 करोड है सब को शुद चीजें देना मुम्किन है क्या कल तक भूख मरने वाले आज भर पेट खाकर चैन से सोते हैं तो बढ़िया खाना खाकर 80 सा दिया तो कल सौ खड़े हो जाएंगे और परसो हजार इस वक्त भी सैकडो टपरी वाले और डिपार्टमेंट स्टोर वाले तिरा इंतजार कर रहे हैं कि तुझे हम कब मारेंगे आवाज आई उनकी अब तुझे और तेरी सचाई को कुछल देंगे बातों में टाइंग वेस्पत करो मा डालो इसे ठराइंगे हुई तन ना हुई हुई हुई! हुई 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 यई ना हुई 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 फ्टर हुआ जुँ जुँ झाल बहुद जाम रहुआ कि खार अ की खार और competent 쓰고 previous examples कि खार हाँ कि खुट limiting यूख फार Part 2 कि खार हां कि खुट यूляется कि खुट युद कि खुट कि खरया है बहुत्पर से ळकलав, टारजब को आ आसलिए आप आप आसलिए एण आसलिए आसलिए किए अदो किए व से अद 220 दे आए इस अदेखिन से अदेखिन कि एक वुक्र नहीं जुक्रिंगे के डीं आए बेटो और वह्या बढ़ी नुटे को पर दो जूब कि जूब पक्रोशहए अदक्रोन के अदेखिन से अदके में अदखिन से तुम एक के बाद एक दुश्मन क्यों मना जा रहे हो उन्हें लोगों के खाने में जहर मिलाने से रोकना गलत बात है हाँ, ये गलत है, क्यूंकि सब ये बात जानते है सब को पता है वो जहर खाते है जहर भी वही देता है और इलाज भी वही करवाता है एक ही इंसान, फिर भी कोई आवाज क्यों नहीं उठाता, क्योंकि सब को अपनी जान प्यारी है, आज सौ लोग आये थे, कल चार सो लोग आएंगे, सब को मारोगे, हाँ मारूंगा, मेरी बात सुनो, वो हमारा पीछा कर रहे थे, अगले स्टेशन पर हत्यार लेकर खड़े ह कैसे बचोगे उनसे, ये जित छोड़ो, कोई एक जगा दिखाओ जहां पर मिलावत नहीं है, सब को छोड़ोंगा, इस देश में ऐसी कोई जगह नहीं है, देख भाई, अच्छा काम करने के लिए भी चार लोग चाहिए, उन चार को इकठा करने के लिए जो पहल चाहिए, वो मैंने की है, बाकी तीन कभी नहीं आएंगे, तुम ही पहले इनसान बनोगे, और आखरी भी, सब को अच्छा खाना मिले बच्पन से, यही मेरी इच्छा है, यही सपना है, तुम्हारा कितना कभी पूरा नहीं होगा, मान जाओ मेरे भाई, तुम्हारी शादी होने वाल जाओ, इस रास्ते पर खून ही खून है, मान जाओ, वरना हम सब बली चड़ जाएगे, तुम्हार निकला, देख मेरी बात सुन, तुझे मरना ही होगा, अगर मैंने तुझे नहीं मारा, तो वो मेरे बीवी बच्चों को मार देंगे, मैं तो तब ही मर गया, जब तुने च मेरे अपने भी चाते हैं कि मैं मर जाओ, जब मैं जीते जी किसी चीज में मिलावट को बर्दाश्ट नहीं कर पाया, तो अपनी मौत में मिलावट कैसे बर्दाश्ट कर पाऊंगा? एक बात याद रखना, मेरी जिन्दगी और मौत उनके हाथों में नहीं, पर उनकी मौत मेरे हाथों में ही लिखी हुए है. मैं रहूं या ना रहूं मेरा सपना, हमेशा जिन्दा रहेगा. हेलो, कहा, ठीक है मैं देखता हूँ, होई, चल गाड़ी खुमा. हावर, रूप, जाके देख जिन्दा है या मर गया. पेट्रोल छिड़कर आग लगा दे इसे, उसके बाद समंदर में फेग दियो. मैंने अपने सपने को पूरा करने के लिए अपनी खुद की जिन्दगी दाओ पे लगा दी. जिन तीन शैतानों ने पैसो के लिए खाने को जहर में बदल दिया था, मैंने ही तुम्हारे जरीयों उन्हें उनके कर्मों की सजा दी थी. जिन शैतानों झाले के लिए थाओ जाओ जिन्दगी. जिन झाले के में झाले के लिए जिया। आपे दो पुझे जाने दो कर दो नहीं परिप जाज दरबादा खोला रहे खलों सह खर नज़ खर खर रो खर आप तुम ही बता जो मैंने किया वो सही था या गलत तुमने पाप किया तुम किसी की जान कैसे ले सकते हो उन मुझरिमों को कानून सजा देगा कानून तो उने छूबी नहीं सकता है जोती तुम मुझे क्यों इस्तेमाल कर रहे हो तुम मैं तो किसी किड़े को भी मारना तुम मुझ जैसी हो और मैं तुम जैसा तुम्हारा दिल मेरे जैसा पवित्र है तुम चाहे जो भी कहलो अपने पाप को पुन्य नहीं बना सकते हैं तो क्या चाहती हो तो मुझ से तो चले जो मुझ से यह तो नहीं हो सकता अभी दो शैतान और बचे हैं जो करना है करो पर प मुझे अपनी जान दे दूंगी मुझे अपनी मा की सोगंद है इतनी बड़ी सोगंद मत खाओ जोती जो लोग आज खाने को जहरीला बना रहे हैं कल वो दवाईयों में भी जहर खोलेंगे हम उन दरिंदों को छोड़ नहीं सकते हैं और मेरे बिना वो तुम्हारा सास लेना म मेरी बात मान लो जोती मुझे छोड़कर मज जाओ कर आट अरे हिम्मत है तो साम्या जानना चाहते हो मैं कौन हूँ मैं हूँ फूट सेश्टी ऑफिसर जगान शांत बाटन शांत अगर वो कोई इंसान होता तो उसके टुकले टुकले करके उसे जहनलू भेज देते पर वो तो एक प्रेदात्मा है उससे उसी की तरीके से नेपटना होगा और वो मैं जानता हूँ संधिया आज जोदी मिसमी आई लगता है आज उन्होंने छुट्टी ले लिए एक अंडा कम पड़ी गया वोसिया पन्ना रखना तो भूली गए ये ले लो क्या जमाना आ गया दुनिया कितनी बदल गई है आज कल के बच्चे तो समझ से ही पर है अब उस जगन को ही देख लो जब वो हमारे घर आया था कैसा नाटा कर रहा था एकदम शरीफ एकदम नेक जब थोड़ा सा करीब से देखा एकदम छूठा और मकार निकला उस दिन त देखो जरा उसको परदेश में नौकरी मिल गई है तुमसे जादा उसे तरक्की प्यारी लगी मुझे लगा कि परदेश से जवाब देगा वहां से वापस आकर तुमसे शादी करके तुम ही भी माले जाएगा एकदम गलत सोच रहा था मैं वो आपको क्या जवाब देगा मुझे इस दुनिया में ही नहीं जगन की मौत के बारे में आप से पहले ही मुझे बता चल गया हलो मैडम प्लीज जल्दी आया मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा सारे बच्चों को एड्मिट करवारा बढ़िया उस्किटल डॉक्टर भी कुछ बताने से मना कर रही है मुझे जाग निकली सारे बच्चे बेहोश हो गए हे भगवान क्या होगे बेटा एमपुलेस पुलाओ सब को उठाओ जाओ जाओ पासी के गवर्मेंट हाई स्कूल के बच्चे खाना खाते खाते अचानक ही बेहोश हो गए मौत के मुँ में समाए बच्चों को हॉस्पिटल में एडमिच किया गया है डॉक्टर्स की एक टीम इमर्जन्सी बॉर्ट में उनका इलाज कर रही है उनके मुताबिक सभी बच्चों की हालत बेहत गंभीर है फ dispy harvest हां उनके मुझी just डॉक्टरर डेंखो क्या कर रहा ठीकतो हो डीचताँ डॉक्टरर डेंखो इस ओ क्या हो गया डॉक्टर ताइस रूगिया डॉक्टर यह क्या हो गया मेरे बच्चे को मैं अच्छे से बढ़ के बड़ा डॉक्टर बनूँगा टीचर तभी तो मेरे जैसे आप आईज बच्चों का बहुत ही बढ़िया हिलाज कर पाऊंगा पढ़ाई खत्म होने के बाद मैं खूब कमाऊंगी तब भी तो मैं दूसरों को खाना खिला पाऊंगी अज़ा बढ़ दिया बढ़ दिया अज़ा ये क्या पढ़ाई करके मैं आपकी तरह बहुत बढ़ी टीचर बनूंगी नमस्कार आज की ताजा खबर तिलकनगर के गवर्मेंट हाई सेकिंडरी स्कूल में दस स्टूडिन्स अचानत बेहोश हो गए और पांच की मौस हो गई इस हाद्सी की बज़ा थी स्कूल के बाहर मिलने वाले मिलावत वाली आइस्क्रीम हेल्फ मिनिस्टर ने इस पूरी घटा पर अपसूस चताया है और कहां है कि अवरादियों को सजा मिलेगी देखा मेडम कितनी असानी से अपनी गलती उन्हें ने दूसरों पे डाल दी और वो बाहर की आइस्क्रीम खाकर बेहोश नहीं हुए थे लंच स्कीम में आने वाले अंडों से बेहोश हुए थे जिस इसने अंडे काई सब एक एक करके बेहोश हुए थे जिने ने अंडे नहीं काई सब के सब ठीक है इन सबी बच्चों की मौत की असली बजाए यह डाकर जूट बोल रहे है मेडम के ऐसी बदल दिया इनोंने बटुपनात का पापा आजाईए आगे आईए और साइन कर दीजिए रोग जाओ कोई भी अपने बच्चे की बॉड़ी नहीं ले जाएगा मरने वाला एक भी बच्चा आइस्क्रिम खाकर नहीं मरा वो सब के सब स्कूल में लंच खाकर मरे थे जब तक सचाही सामने निया आप तो सवाल उठाने को कहती हैं लेकिन अपना मूपन करने के लिए हमें पांच लाग रुपए मिल रहे है मैडम मेरी बेटी मेरा कर्ज उतार कर गई जब मेरे घर में आपाइस बंच ने जनम लिया सोचा क्या सिंदी की दुखा आपसे मैं पर आज मो अपनी सिंदी की नेकर चला गया इनके दिये पैसे लेने और कागाई पर जाहित करने के अलामा मेरे बस कोई जारा नहीं था वेड़ा इसकी वज़े मिलावट है हम चोटे लोग ऐसे में क्या कर सकते हम सब मजबूर है जोती आप चुप-चुप हार मान रहे हैं सर हमारा काम बच्चों को सिर्फ पढ़ाना लिखाना होता है हम कातलों को सजा नहीं दे सकते कभी नहीं बेटी तो तुम हुए मैं चार्ड डिग्रियां क्या ले लिं किसी पर भी उखा लोगी क्या मैं बीबीयस डॉक्टर हो और तुम पांच्वी की टीचर मैं क्या कर रहा हूं यह मैं तुमसे बहतर जानता हूं उनके घरवाले मान गए तो तुम्हें क्या प्रप् कर दोचाना के भुछ लगान सुरू हो मैं साथ yayा लगान हैला यह जे लाड़े हैं । हम वाज लो लू छला लू लीला हैcier कि कि अपार कि लू लाज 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 लू में लूगार को वृ लू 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 टो लू ला ल Mond हो लू कर दो पितनाही का थी। लोग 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 लो देखा अब अब जाकार का लिजी में ठंटक पहुंचेंगे इसे हमेशा के लिए ठिकाने लगा दो यह काटा भी हग्या तुम्हारे रास्ते से आभ या आत्मा तुम्हें नहीं जताएगी पर आभी से इतना खोँष होने का ज़रूरत नहीं पुरी आत्मा का खात्मा करना बहुत आसान होता है लेकिन अच्छी आत्मा को खतम करने में वक्त लगता है हम कल सूरज ढूबने का बात मैं इसको पूरी तरह से अपने कावु में कर पाएगा अगर इस प्रेत आत्मा को अमेशा के लिए शांत करना चाहते हो तो ये जिस भी शरीर को धोरन करे और तुम से बदला लेने आती है तो उस शरीर को फिनिश करना होगा उसे जला कर उसकी राख गंदे नाले में बहानी होगी तुमने चगन की राख को समंदर में बहा कर सबसे बड़ी खलती की थी इससे वो आत्मा और भी ज्यादा शुद्ध और ताकतवर हो गई और तुम से बदला लेने लौट आई अब उस लड़की को लाओ और उसे जला कर उसकी राख को गंदे नाले में बहाना होगा मैंने तुमसे पहले ही कह दिया ना कि पॉसीबल नहीं है फिर क्यों पीछा कर रही हो इस लैब रिपोर्ट में अंडो में मिलावट होने की बात लिखी है सर ये सब बेकार है डॉक्टर ने खुद सर्टिफाई कर दिया है कि मौत आईस्क्रीम खाने से वही थी पुलिस ने एफाई यार धर्च कर लिया है और उस आईस्क्रीम वाले को अरेस्ट भी कर लिया है और हेल्थ मिनिस्टर भी इस पर भयान दे चुके है तो भारी इस रिपोर्ट से हम हमें इसकी एसमें वापस नहीं आएंगे पर उनकी मौत की सच्चाई भी द्हुनिया के सामने नहीं जाहिए सा क्या चाहती हो न शक्ताई को सामने लाना बस इतना ही न लाओ रिपोर्ट इस दुरिया में सच्चाई का बस यह अहल होता है यह प्रह्षी पहर प्राई इसा हम प्रसे धने भी और गयोंत Development क 실파न मय पुप novत पसा साइका साथ है खाथ है लड़की खत्रा क्यों मोल लेती है तेरा आशिक तो मर चुका है ना चुप चाप घर पर बैठ कर उसकी मौक का मातम क्यों नहीं मना थी टीचर तो दिल की अच्छी होती है ना तिर हमें क्यों सता रही है तु मुझे जाने दूँ तुझे जाने दूँ और उसे आने दूँ ताकि वो फिर से तांडव मचाए तोनों ने मिलकर नाक में दम कर दिया है चला जागर तुने सच कहा था मैं ही गलत सोच रही थी मैं गलत थी जागर वो तुम जागर दिया जागर जाओ ए, बेट लोग से ठिकाई से क्ई लूओ कि अलू। धर जायरू का सब को शुद खाना मिले यही सपना था ना तुम्हारा इन्ही की वज़ा से पांच महासुम बच्चे बाहरें गए जैकुर्ण प्लीज इन्हें किसी और की जान से मत खेन ले दो इन सब को मौत के घाट उतार दो मार डालो इन्हें आग लगा दे से झालो और किसे लेट से ले दो इन्हें और कितनी बार चलाओगे मुझे पार चलाओगे मुझे झालाओगे, जी कि अालाओगे शिए। खाग यहां से खाग यहां से खाग यहां से है उपरवाले प्लीज इस प्रेट से बचा ले मुझे लगता यह प्रेट आत्मा मुझे मार के ही दम लेगी हाँ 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 तू कुछ भी कर ले मरेवे को मार नहीं सकता है तू कर दो कर. कर दो कर दो लुज अजयू, आजयू! बच्षब, आजयू! बच्छब! बच्छब! बच्छब, बच्छब! बन्नाद! उबच्छा! मुझे छोड़ दो! मुझे नहीं मरना है। मरेंगा जरूर मरेगा। खाने को जहर बनाने वाले कांत ऐसा ही दर्दनाक होना चाहिए। मुझे छोड़ दो, जाने दो। नहीं जाने दूँगा। तू वो दरिंदा है जू पैसो के लिए। मा के दूद में भी मिलावट कर दे सिगरेट के पैकेट पर भी कैंसर की वार्निंग लिखी होती है शराब की बोतल पर भी लिखा होता है ये सेहत को बरबाद कर सकती है आने वाले वक्त में ऐसी वार्निंग डाल चावल मसालों घी तेल और बच्चों के दूद पर ना आए इसलिए मैं आज तुझे खत्म करके रहूंगा तुझे जीने का कोई हक नहीं है जोड़ तो मुझे तुझे जैसे पापियों को मारने के लिए हर जनम में पैदा होंगा मैं तुम जहां जाओगे मुझे अपने साथ पाओगे मैं जन्मों जन्मों तक तुम्हारे साथ चलोगी अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता Shot ok Thank you